Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है इलेवेंथ ऑफ अगस्त, बात करेंगे yes bank के बारे में। आज भी yes bank में पाँच परसेंट के सर्किट का सिलसिला लगातार जारी है। यहाँ पर हमको तेजी लगातार देखने के लिए मिल रही है और आने वाले दिनों में भी आपको यहाँ पर तेजी ही देखने के लिए मिलेगी। साथ ही यहाँ पर एक काफ़ी इंफॉर्मेशन है जिसको आपको जानना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि SBI ग्रुप की जो Investment है yes bank में, वो आज की तारीख में तकरीबन 9,225 करोड़ के लगभग हो चुकी है। क्योंकि इनकी सब्सिडरी ने भी yes bank में तकरीबन 4.7% के लगभग स्टेक्स लिए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पाएंगे। क्योंकि इस एफपीओ में आप देख सकते हैं 1415 करोड़ के लगभग यहाँ पर SBI की जो सब्सिडरी है, जो कि SBI कैपिटल मार्केट है, उसने देखेगा 1415 करोड़ की यहाँ पर Investment की है, जो कि यहाँ पर yes bank ने 15,000 करोड़ के लगभग जुटाने की कोशिश की थी एफपीओ के द्वारा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि SBI कैपिटल मार्केट की 4.70% की यहाँ पर स्टेक्स आ चुके हैं, जो कि ये अब चौथे लार्जेस्ट इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर बन चुके हैं yes bank में। इसका मतलब यह है कि SBI ग्रुप की बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है yes bank में। उनको डेफिनेटली लगता है कि yes bank आगे चलकर टर्न अराउंड करेगा और यहाँ पर नतीजे हमको बेहतर देखने के लिए मिलेंगे आने वाले क्वार्टर्स में, जिसके चलते yes bank यहाँ पर ग्रोथ हासिल करेगा। अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताना चाहूँगा जो आपको यहाँ पर जाननी चाहिए, जैसे कि वोटिंग राइट्स। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी इस चीज़ को लेके क्लैरिटी नहीं है कि SBI कैपिटल के पास वोटिंग राइट्स हैं या नहीं, पर आपको ये जानना चाहिए कि यहाँ पर जो वोटिंग राइट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, क्योंकि कि, किसी भी चीज़ के ऊपर यहाँ पर जो किसी भी तरीके का फैसला लेना होता है किसी के पक्ष में या नहीं, तो वहाँ पर ये वोटिंग राइट्स बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करते हैं। और अभी मैं आपको बताना चाहूँगा कि आरबीआई ने SBI के जो वोटिंग राइट्स हैं उनको 26% के लगभग कैप लगा के रखा हुआ है। तो यहाँ पर अभी इस चीज़ के बारे में नहीं पता है कि SBI कैपिटल के पास यहाँ पर जो 4.70% के लगभग स्टेक्स हैं, इनको अगर इंक्लूड किया जाएगा तो तकरीबन SBI के पास जो वोटिंग राइट्स होंगे वो तकरीबन 30.70% के लगभग होंगे, जो कि अपने आप में एक बहुत लंबी और कहूँगा कि बहुत बड़ी संख्या है, जो अपने आप में किसी भी फैसले को बदल सकती है या किसी भी फैसले में योगदान कर सकती है। तो इस चीज़ को आपको यहाँ समझना चाहिए, इनकी काफ़ी अहमियत है। वहीं पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि SBI के पास जो पहले स्टेक्स थे वो 48.21% परसेंट के लगभग थे, जो कि अब देखिए इस एफपीओ के बाद 30 परसेंट के लगभग हो गए हैं। अब यहाँ पर जो SBI के सब्सिडरी की अगर स्टेक्स को इंक्लूड किया जाए तो इनके पास तकरीबन yes bank में अब चौंतीस पॉइंट सेवेंटी परसेंट के लगभग स्टेक्स मौजूद हैं। वही यूएस बेस्ड जो इन्वेस्टर है बेटरी, उसके बाद तकरीबन 7.5 परसेंट के लगभग स्टेक्स हैं। एलआईसी के पास जो कि तीसरा सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है yes bank में, उसके बाद पाँच परसेंट के लगभग स्टेक्स मौजूद हैं। तो आप देख सकते हैं इंस्टीट्यूशंस को कितना ज़्यादा भरोसा है yes bank में। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि SBI ने जब पहले Investment की थी तो तकरीबन यहाँ पर उसकी Investment सिक्स थाउजेंड फिफ्टी करोड़ के लगभग थी, जो कि 48.21 परसेंट के लगभग स्टेक्स के लिए उसने yes bank में Investment की थी। लेकिन लास्ट मंथ में एफपीओ के कारण यहाँ पर SBI ने 1760 करोड़ की Investment फिर से की है, जिससे आप देख सकते हैं कि इनकी Investment काफ़ी बढ़ी है। साथ ही यहाँ पर SBI का जो सब्सिडरी है कैपिटल, उसने यहाँ पर 1415 करोड़ की Investment की है। तो अब इनकी जो टोटल Investment हो चुकी है वो 9225 करोड़ के लगभग है। तो आप सिचुएशन को यहाँ समझ चुके होंगे और आप देख चुके हैं कि यहाँ पर किस तरीके से जो चीज़ें हैं वो अभी भी SBI के पक्ष में है। SBI को अभी भी लगता है yes bank में काफ़ी दम है और आने वाले समय में सबसे बड़ा जो फायदा होगा वो डेफिनेटली SBI को होगा yes bank के कारण। तो आप भी yes bank के साथ बने रहिए, यही कारण है जिस वजह से yes bank को ज़्यादा से ज़्यादा लोग पिक करना चाहते हैं अब, क्योंकि यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस को बहुत ज़्यादा भरोसा है yes bank में। वहीं पर अब चलते हैं और चीज़ों को देखेंगे कि आज की तारीख में क्या हुआ। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा तकरीबन आज की तारीख में थ्री करोड़ फोर्टी सेवन लाख से ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है, तकरीबन टू करोड़ नाइन्टी सिक्स लाख से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर होती हुई नजर आ रही है, यानी कि 85% से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर हुई है। यहाँ आप देख सकते हैं अभी भी वन करोड़ थर्टी एट लाख से ज़्यादा क्वांटिटी बाइंग में लगी हुई है, जो कि इसका क्लोजिंग प्राइस है 15.50 के लगभग, यानी कि कल की तारीख में भी 5% का सर्किट लगना तय है। तो आगे देखते हैं सिचुएशन को। तो यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पर अगर आप चीज़ों को देखेंगे तो यहाँ पर एक रेंज शिफ्ट होती हुई अब हमको दिखाई पड़ रही है, यानी कि कहीं ना कहीं हम 40 से 60 के बीच में आ चुके हैं और अभी भी ये सिलसिला तकरीबन तकरीबन आप मान के चलिए 20 तक तो जाने वाला है और यहाँ पर एक बड़ी तेजी बनती हुई दिखाई पड़ रही है और उसका कारण है देखिएगा ये वॉल्यूम, ये वॉल्यूम लगातार काफ़ी ज़्यादा हमको देखने के लिए मिला है और आगे भी अगर इसी तरीके का वॉल्यूम हमको देखने के लिए मिलेगा तो आप मान लीजिए कि यहाँ पर तेजी अभी भी हमको देखने के लिए मिलेगी। तो सिचुएशन जो है वो पूरी तरीके से इन्वेस्टर्स के पक्ष में है और आप भी यहाँ पर एक अच्छा मुनाफा बना रहे होंगे अगर आपने यहाँ पर एफपीओ में Investment की है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको आपको यहाँ देखना चाहिए और अगर आगे चल के इसी तरीके से 60 टू 80 के बीच में हमारी रेंज आती है आरएसआई में, इसका मतलब है कि यहाँ पर हम एक अप ट्रेंड में आ जाएंगे और आगे चल के यहाँ डेफिनेटली एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड हमको देखने के लिए मिलेगा। इस तरीके की चीज़ें yes bank में अब बन रही हैं। तो सिचुएशन ओवरऑल क्लियर हो चुकी है, यहाँ पर बस एक नतीजे बेहतर आने की देर है, फिर आप समझ लीजिए कि yes bank काफ़ी ज़्यादा भागेगा और वो चीज़ अब आप यहाँ देख सकते हैं जिस तरीके से यहाँ पर मारामारी मची हुई है खरीदारी करने की। तो यहाँ पर सिचुएशन क्लियर है और आपको भी क्लियर होनी चाहिए कि यहाँ आने वाले दिनों में yes bank सिर्फ दौड़ेगा और आपको इसके साथ बने रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, इसके साथ मैं वीडियो यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप शेयर करना मत भूलेगा। चलिए थैंक यू.